Good morning students, welcome to e-learning class and today's our topic is question answer. Second chapter के question answers को आज हम fill करेंगे। Okay, let's start it. Our first question is what is reproduction? Reproduction क्या है? Why is it important? ये महत्वपूर्ण क्यों है? So answer is, first answer is reproduction. Reproduction करके हमको एक हेडिंग डाल देनी है और लिख देना है। The process of giving birth, एक प्रक्रिया होती है गिविंग बर्थ, जन्म देने की। किसको जन्म देने की? टू यंग वन, बच्चों को जन्म देने की एक प्रक्रिया होती है जिसको हम रिप्रोडक्शन बोलते हैं। ओके, अब बात आती है कि ये क्यों इम्पोर्टेंट है, ये महत्वपूर्ण क्यों है। इट इज़ इम्पोर्टेंट, ये महत्वपूर्ण है सो that, ताकि the species don't die out, जो जाति है, नस्ल है, वो कभी भी नष्ट नहीं हो, फिर चाहे वो, अम, स्पीसीज एनिमल्स की हो या फिर बर्ड की हो या फिर ह्यूमंस में हो, किसी में हो, उनकी नस्ल का एंड नहीं हो, डाई आउट नहीं हो। ओके, इसलिए रिप्रोडक्शन इम्पोर्टेंट है। Now second question is define mammals and also mention some example of mammals. Mammals के बारे में बताना है कि मैमल्स क्या होते हैं और कुछ मैमल्स के एग्जाम्पल भी देने हैं हमको, उदाहरण के तौर पे बताने भी है कि कौन-कौन से मैमल्स होते हैं। So first heading is mammals. Mammals क्या होते हैं? Animal the give birth to their babies, जो हमारे जानवर होते हैं वो अपने बेबीज़ को जन्म देते हैं, अपने बच्चों को जन्म देते हैं। जन्म देना ही मैमल्स, मैमल्स कहलाते हैं। जो एनिमल्स अपने बच्चों को जन्म देते हैं उनको ही मैमल्स बोलते हैं। ओके, फॉर एग्जांपल, जैसे कि उदाहरण इसमें पूछा गया है, एग्जांपल इसमें पूछा गया है, तो एग्जांपल क्या होगा? काउ मीन्स गाय, टाइगर, टाइगर होता है, एसेट्रा एसेट्रा, बहुत सारे जानवर हैं। Okay, now third question is how does a baby get food inside mother womb. Womb का मीन्स होता है गर्भ, मैंने आपको प्रीवियस क्लास में भी मेंशन किया था। Okay, how does a baby get food, एक बच्चा कैसे प्राप्त करता है, क्या प्राप्त करता है? फूड, भोजन को इनसाइड मदर वॉम्ब। जब वो माँ के गर्भ में रहता है तो वो अपना भोजन कैसे ग्रहण करता है, कैसे लेता है, कैसे सप्लाई करता है। Okay, the answer is the baby get supply, जो बेबी होता है, बच्चा होता है, वो प्राप्त करता है oxygen, of oxygen and food, oxygen और फूड को फ्रॉम मदर बॉडी ओनली, अपने माँ के शरीर से वो अपने भो-, भोजन की और ऑक्सीजन की पूर्ति को करता है, सप्लाई करता है। कहाँ से करता है, कहाँ से गेट करता है वो फूड को? माँ की बॉ-, माँ की, उम, बॉडी से, अपनी मदर की बॉडी से ऑक्सीजन और फूड को प्राप्त करता है। ओके, now fourth question is what is orphanage. Orphane-, orphanage क्या होता है? ऑर्फनेज का मीन्स होता है हमारा अनाथालय। अनाथालय क्या होता है? ऑर्फनेज हेडिंग डाल देनी है हमको। इट इज़ ए होम, ये वो घर होता है वेयर चिल्ड्रन, जहाँ पर बच्चे हु हैव नो पेरेंट्स, जिनके कोई पेरेंट्स नहीं होते हैं, माता पिता नहीं होते हैं, live and are take care of, उनकी देखभाल करते हैं और वहाँ पे रहते हैं। ऑर्फनेज ऑर्फनेज एक ऐसी संस्था होती है जहाँ पर जिन बच्चों के माँ बाप नहीं होते हैं वो बच्चे ऑर्फनेज में, अनाथालय में जाके रहते हैं और जो ऑर्फनेज है उनकी देखभाल करती है, उनको अपने यहाँ पे रखती है। Okay, now fifth question is what do you understand by adoption. Adoption का क्या समझते हो? अडॉप्शन का मीनिंग क्या है आपके लिए? अडॉप्शन का मीनिंग होता है गोद लेना। तो ये क्या होता है, ये क्या प्रक्रिया है? अडॉप्शन करके हेडिंग डाल देनी है हमको एंड फिर हमको लिख देना है। अडॉप्शन गिवन होम, अडॉप्शन होता है जो गिफ्ट करता देता है होम। किसको होम देता है? To the homeless children. Homeless बेघर लोगों को घर देता है, जिनके पास घर नहीं होता है उनके लिए घर देता है। Okay, I think it is clear now. ये कुछ मैंने अपने हैंडमेड बनाए हैं क्वेश्चन आंसर्स, तो यहाँ से आपको नोट डाउन कर लेने हैं अपनी नोटबुक में। ओके, ये सेम यही है जो मैंने यहाँ पे दिखाए हुए हैं, ये सेम है। ओके, यहाँ से आपको सेम इसी प्रोसीजर के द्वारा ब्लैक पेन और ब्लू पेन के हेल्प से आपको नोटबुक में नोट डाउन कर लेने हैं। Okay, thank you class.